कि अलो फ्रेंड्स वेलकम बैक भी यूट्यूब चैनल तो आज मैं आपके लिए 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 यह पॉंचे का इक अलग डिजाइन तो देखे मैंने पॉंचे की कटा यह वो किस तरीके से की है और जो पॉंचे की चोड़ाई है वो डाई इंच है और जो लंबाई है वो बेसिक हमारी 6 इंच होती है तो 6 के सबसे 12 इंच तो 12 से मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है तो 13 इंच है तो सबसे पहले जो बीच में हमने ये डिजाइन बनाया है उसके अंदर इस तरीके से एक फुलोर बनाएंगे जिसके मैंने सरफ पांच ही पतिया मनाई आप चाहे तो थोड़ी ज्यादा भी रख सकते हैं यहां से हम डिजाइन ड्रो कर रहे हैं तो देखिए मैं पतियां बना रही हूं और सिंपल सी लाइने हैं आप इसे असानी से बना सकते हैं इसी तरीके से मैंने दूसरे तरफ भी बना लिया है और अब इस पे हमें सिलाई देनी है उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो हम आपको वीडियो पसंद नहीं भी आई है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं कमेंट करके बता सकते हैं कि वीडियो कैसी बनी है क्या वीडियो में कमी है तो देखिए हमारा फ्लॉवर है यह भी त्यार हो गया अब इसके बीच में हमें लाइने बनानी है इस तरीके से में इसमे सा डिजाइन है आपको पहुंचा है वो भरा हुआ भी लगेगा और ज्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी देख सकते हैं हमारा जो फ्लावर है वो कंप्लेट हो चुका है अब हमारा जो आगे का डिजाइन है वो हम कंप्लेट करेंगे इसकी गोलाई देने में थोड़ी इसी प्रॉब्लम आती है तो आप मशीन को बार बार रोक के अच्छे से सिलाई लगा लीजीगा इस पर जैसे मै हम त्यार करेंगे यह सिंपल सा डिजाइन था इसे हमने त्यार कर लिया आगे की जो हमारी पती है उसे हम त्यार कर लेंगे तो देखिए हमने इस पती को भी त्यार कर लिया है अब हमारा जो नेक्स डिजाइन है उसे हम त्यार करेंगे तो भी हमारी नॉर्मल छोटी इसी यह सँ हम वे हम सिलाई दे के त्यार कर लेंगे है कि इच वह normal कर लिया है अगी मेरा छोटा आसा फ्लॉवर है कि चोटो फ्लॉवर को भी हम तैयार कर लेंगे इसमें सरफ तीन इंपद्श这ं ही बनाई है मैंने और वी जो बीच वाला का सब बेड़ा फ्लॉवर था इसमे मैंने पांच पत्या बनाई है आप चाहे तो पत्यों का साइज छोटा करके उनकी जो संख्या वो ज्यादा भी कर सकते हैं पांच से छह साथ जितना आपको अच्छा लगे देखिए इस तरीके से में दूसरी तरफ दूसरी तरफ भी बना लेना है तो देखिए मारा पांचा बनके त्यार है कमिट करके जुरूर बताएगा कैसा बना है यह थैंक यू फॉर वाचिंग